नमस्कार दोस्तों, नमस्ते, अभिवादन आपका स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Happy Investors में। Happy Investors में दोस्तों आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले आपके लिए Disclaimer, टाटा की बात हो रही है यहाँ पर। टाटा स्टील के ऊपर मैंने रिसेंटली भी एक वीडियो बनाया था और वहाँ पर मैंने आपको ठीक से समझाया था कि फंडामेंटली हमने डिस्कस किया था कि कौन सी कंपनी सही रहेगी, टाटा स्टील क्या हमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। सब कुछ हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था। जिन्होंने वो मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा है ज़रूर देखिएगा मेरा वो पिछला वीडियो, उसके बाद आप ये वीडियो भी देख सकते हैं। इस वीडियो में भी मैं टाटा स्टील के ऊपर ही एक कवरेज करने वाला हूँ। दोस्तों टाटा स्टील को मैं नौ सौ रुपये के प्राइस से, साढ़े नौ सौ, नौ सौ रुपये के प्राइस से रिकमेंड करता आ रहा हूँ और आज दोस्तों प्राइस आ गया है तेरह सौ को क्रॉस कर चुका है दोस्तों, तेरह सौ प्लस हो चुका है प्राइस और काफ़ी अच्छा रिटर्न मिला है सब्सक्राइबर्स और व्यूअर्स को, तो उनके लिए बहुत बहुत बधाई हो। अब बात करते हैं यहाँ पर इस न्यूज़ की। टाटा स्टील के ऊपर एक न्यूज़ आई है जहाँ पर टाटा स्टील ने किया है एक्विजिशन, 90% एक्विजिशन किया गया है टाटा स्टील के द्वारा और इसी के कारण टारगेट मेरा जो 1500 का टारगेट है वो भी मुझे लॉन्ग टर्म में जो मैंने बताया था कि टारगेट जो अचीव होगा या नहीं होगा, ये अब हम सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। अब क्या स्टॉक बनेगा रॉकेट और 600 करोड़ का दोस्तों इन्वेस्टमेंट किया गया है टाटा के द्वारा और ये जो एक्विजिशन हुआ है इसमें 600 करोड़ से भी ज़्यादा पैसा लगा है टाटा ग्रुप का, जिसमें उन्होंने एक्वायर किया है एक छोटी सी स्टील कंपनी को। और कहने की बात दोस्तों ये है कि जैसे जैसे आगे बढ़ता जा रहा है टाटा ग्रुप और जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ता जा रहा है, इनकी जो मैनेजमेंट है, इनका ग्रुप है, लगातार अलग-अलग कंपनीज़ को बाई करता चला जा रहा है, एक्वायर करता चला जा रहा है। इससे सीधा-सीधा मतलब ये निकलता है कि टाटा ग्रुप की जो एक्सपांडिंग स्थिति है वो काफ़ी अच्छी चल रही है। दूसरी बात अगर मैं कहूँ यहाँ पर तो टाटा ग्रुप दोस्तों काफ़ी लंबे अरसे से इस देश में रहा है और अच्छा अच्छा और जितना हो सके उतना आप टाटा ग्रुप के अंदर कई सारे ऐसे मेरे दोस्त भी ऐसे हैं और कई सारे मेरे व्यूअर्स भी होंगे जो टाटा ग्रुप पर एक अच्छा ट्रस्ट रखते हैं, जिसके कारण उनका काफ़ी हद तक पैसा टाटा की कंपनीज़ में लगा हुआ है और बिल्कुल अच्छी बात है, ये ग्रुप काफ़ी अच्छा है टाटा ग्रुप का। टाटा ग्रुप की ये जो न्यूज़ है दोस्तों, इस पर इसका क्या असर पड़ेगा हमारे मार्केट पर, क्या टाटा स्टील का स्टॉक ऊपर जाएगा और 1500 का लेवल कब अचीव होगा, सब कुछ हम जानेंगे वीडियो के एंड में। लेकिन पहले देख लेते हैं क्या है ये न्यूज़। न्यूज़ में दोस्तों Tata steel mining limited, Tata steel mining limited has developed, has completed the acquisition of, of controlling stake of 90% in Rohit Ferrotech Limited. 90% acquisition हो चुका है दोस्तों रोहित फेरोटेक लिमिटेड के अंदर और यहाँ पर 617 करोड़ रुपीज़ 617 crore due to pay the employee dues, operational creditors and financial creditors in accordance with the resolution plans requirement. The investment for from TSML Tata Steel Management Limited to Rohit Ferro Tech Limited was done with a mix of 10 crore in stock and 607 crore in inter corporate loan. चलिए ये सब तो थोड़ा सा टेक्निकल और फाइनेंशियली टेक्निकल साउंड चीज़ हो गई कि कैसे इन्वेस्टमेंट हुआ था, ये तो बातचीत हो जाती है यहाँ पर कि इस तरीके से भैया 10 करोड़ स्टॉक्स में भी स्टॉक के फॉर्म में और 607 करोड़ इंटर कॉर्पोरेट लोन के फॉर्म में सेट किया गया है टाटा के द्वारा। अब company has signed a share purchase agreement with SAIL on April 5 2022 with for the acquisition of SAIL's entire equity investment in S N T mining company limited. ये जो बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट मैं अभी पढ़ रहा हूँ वो ये है कि देखिए आप सेल, सेल भी काफ़ी अच्छा स्टॉक है, हमने इसके ऊपर भी कई बार कवरेज किया है, लेकिन कहने की बात यह है टाटा स्टील अब सेल के भी कुछ बिजनेस के हिस्सों को एक्वायर कर रहा है। जैसे कि बात हो चुकी है अप्रैल 5 अप्रैल 2022 from the acquisition of SAIL's entire equity investment in S N T mining company limited. S N T mining was founded in 2008 with the goal of purchasing coal blocks, conducting exploration, conven-, uh, receiving the necessary government and regulatory approvals and permits. तो बेसिकली ये जो एस एन टी माइनिंग वाला इनका जो डिपार्टमेंट है दोस्तों सेल का, ये टाटा ग्रुप इसके अंदर फोकस कर रहा है और इसे बाई करने की बात हो रही है। माइनिंग दोस्तों ये जो एस एन टी माइनिंग है ये जनरली फ़िलहाल, अ, जनरली मेजोरिटी कोल माइनिंग में डील करती है, जहाँ पर कोल अभी भी दोस्तों हम कहें कि कोल माइनिंग हम नहीं करनी चाहिए, लेकिन इस देश की पावर जनरेशन जो कैपेसिटी है, कई सारी पावर, अ, पावर की ज़रूरत है हमारे देश में, तो वो पावर जनरेशन के लिए दोस्तों कोल एक अहम हिस्सा है अभी भी इस देश का। हम अभी भी कम्प्लीटली पूरी तरीके से, अ, एनवायरनमेंट फ्री नहीं हो पाए हैं, इस ग्रीन एनर्जी को हम प्रमोट कर रहे हैं, लेकिन अभी भी कोल एक अच्छा ऑप्शन है हमारे पास, क्योंकि वो सस्ता भी पड़ता है, इंडस्ट्रियली भी एक अच्छी खासी हमें एक्स्ट्रा एडवांटेज देता है यूज़ करने के लिए, क्योंकि काफ़ी सस्ता भी पड़ता है कोल, और हमारे जो थर्मल प्लांट्स हैं वहाँ पर इसे यूज़ किया जाता है, आज की तारीख में भी यूज़ होता है, और ताकि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो सके। तो जैसे जैसे दोस्तों समय आगे बढ़ रहा है वैसे कोल की डिमांड कम हो रही है, मैं मानता हूँ, लेकिन अभी भी कोल एक अच्छा सोर्स ऑफ एनर्जी है, ये बात हमें नकारनी नहीं चाहिए। और यही रीज़न है कि अभी भी आ, कोल माइनिंग वाली कंपनीज अच्छा खासा प्रॉफिट दे जाती है अपने Investors को, उनके शेयर्स अच्छा खासा परफॉर्म कर जाते हैं। तो टाटा के दोस्तों दो अहम चीज़ आज हमें देखने को मिली है। पहली कि टाटा को, टाटा का रोहित फेरो को एक्वायर हो चुका है और 90 percent stake, controlling stake Rohit Ferro के अंदर टाटा ने ले लिया है। दूसरी बात, सेल जो कि स्टील अथॉरिटी इंडिया लिमिटेड है, इनका जो एस एन टी वाला माइनिंग सेक्शन है, एस एन टी वाला माइनिंग सेक्शन भी अब टाटा के अंडर आने की बातें चल रही है। तो दो पॉजिटिव पॉइंट है। अब बात करते हैं इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट की कि मैंने जो ये आपको आ, फ़ोटो दिखाया था, थंबनेल दिखाया था और टारगेट दिया था पंद्रह सौ का, क्या ये अचीवेबल है या नहीं, उसके लिए मैं आपको लेना जा लेकर जाऊंगा चार्ट पर। करूंगा टाटा स्टील के मेरा पुराने वीडियो में भी, इससे जस्ट पिछले जो मैंने टाटा स्टील का कवरेज किया था उसमें भी बताया था आपको लेवल कौन सा सही रहेगा। लेकिन अभी भी मैं फटाफट आपको बता देता हूं दोस्तों, टाटा स्टील में यहाँ पर एक डिप आया था, ये एक अच्छा डिप था बाइंग के लिए। यहाँ पर जिन्होंने इन्वेस्ट किया होगा उनका भी आज अच्छा खासा स्विंग ट्रेडिंग रिटर्न मिल रहा होगा। यहाँ पर उसके बाद एक अच्छा हमें मोमेंटम देखने को मिला है। वापस से स्टॉक के अंदर मोमेंटम प्रॉफिट बुकिंग आएगी या नहीं ये तो कहना मुश्किल है, क्योंकि आ, जिस तरीके से दोस्तों टाटा स्टील के पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है उस हिसाब से एक अच्छा खासा पुश मिल सकता है टाटा स्टील को ऊपर की तरफ जाने में जाने के लिए। और यही मेरा पॉइंट ऑफ कंसर्न है कि कहीं ये वाला जो लेवल है, ये वाला लेवल भी आपका मिस हो ना जाए स्टॉक, क्योंकि दोस्तों बहुत अच्छा है, एक अच्छा खासा अपने ऑल टाइम हाई से करेक्ट भी हो चुका है और अब वापस से कंसोलिडेट करने के बाद ऊपर की तरफ वापस से बढ़ने लग गया है। अब कहने की बात यह है कि तेरह सौ का ये जो लेवल है, ये लेवल भी अच्छा लेवल है इन्वेस्टमेंट के लिए अगर देखा जाए तो, क्योंकि ये एक अपने अच्छे एक सपोर्ट पर रेजिस्टेंस पर आकर के रुका हुआ है। देखिए अगर आप देखें तो ये वाली रेंज एक अच्छी रेंज थी, यहीं पर वापस से वापस से रेजिस्टेंस फेस कर रहा है ये। अगर दोस्तों ये रेजिस्टेंस यहाँ से टूट जाता है और स्टॉक ऊपर की तरफ जाता है तो सीधा टारगेट दोस्तों हमारा हो सकता है पंद्रह सौ प्लस, ठीक है। लेकिन अगर ये रेजिस्टेंस दोस्तों ये नहीं तोड़ पाता है और नीचे की तरफ जाता है तो वापस से हमें एक लेवल ग्यारह सौ, हज़ार ग्यारह सौ रुपये का देखने को मिल सकता है, जो कि अच्छी बात रहेगी। लेकिन जिस तरीके से दोस्तों न्यूज़ आ रही है, जिस तरीके से फंडामेंटल्स इंप्रूव हो रहा है कंपनी के, हमने ये एक्विजिशन वाली न्यूज़ देखी है जहां पर रोहित फेरो लिमिटेड को एक्वायर किया गया है। अब ये सारी पॉजिटिव न्यूज़ होती है दोस्तों, और जब हमें पता है कि जैसे ही पॉजिटिव और बुलिश न्यूज़ आती है मार्केट में, स्टॉक भागने लग जाते हैं। तो स्टील के लिए, टाटा स्टील के लिए मेरी यही आपसे ओपिनियन, मेरा अगर मुझसे आप पूछे तो मेरा ओपिनियन ये रहेगा कि कृपया आप अपनी आ, जो कुछ अमाउंट है, थोड़ा सा एस I P amount है, वो इस लेवल पर आप ज़रूर बाई कीजिएगा। लॉन्ग टर्म के लिए टाटा स्टील एक बहुत बढ़िया ऑप्शन है। आपको किसी भी डिप में अगर टाटा स्टील मिलता है तो एक अच्छा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। बाकी पंद्रह सौ का लेवल आपको ज़रूर इस साल के अंदर अंदर तो मिल ही जाएगा, ये तो बहुत ही छोटी बात हो गई कहने की। लेकिन पंद्रह सौ का लेवल दोस्तों अगर सब कुछ ठीक रहा तो हमें एक या दो महीने में बड़े आराम से पंद्रह सौ का लेवल तो मिल ही जाएगा। तो एक या दो महीने के अंदर जो स्विंग ट्रेडर्स भी है वो भी अगर इस लेवल पर बाई करते हैं तो हो सकता है उन्हें भी एक अच्छा बाइंग का रेंज मिल जाए और दो सौ तीन सौ रुपये पर स्टॉक का हमें उनको भी एक प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। तो ये लेवल दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर ये रेजिस्टेंस टूट जाता है, ये वाला रेजिस्टेंस ये वाले लेवल्स को ये तोड़ देता है तो हमें एक अच्छा हाई मिल सकता है। लेकिन अगर ये स्टॉक यहाँ पर मान लीजिए कि आपने इन्वेस्ट कर दिया और ये स्टॉक आपको नीचे की तरफ फिर नहीं ऊपर जा पाता है, नीचे मिलता है, तब भी आप अपना थोड़ा सा अमाउंट वापस इस इस वाले लेवल के लिए बचा करके रखिएगा। पूरा का पूरा अमाउंट मत डालिएगा एक ही स्टॉक के अंदर, थोड़ा सा अमाउंट ज़रूर अपने पास रखिएगा ताकि आप अच्छे स्टॉक्स को लिक्विडिटी के टाइम और वॉलेटिलिटी के टाइम बाई कर सके। आई होप आपको मेरा ये वीडियो और मेरा सजेशन समझ आया होगा। बाकी हम बात करेंगे अगले वीडियो में क्या हमारा अगला वीडियो किसके ऊपर रहने वाला है। बिल्कुल वो आपको हमारे साथ बना रहना होगा। हमारा हर रोज़ एक एक वीडियो आते रहते हैं, एटलीस्ट एक वीडियो तो मैं रखता ही हूँ ताकि आपको एक अच्छा मल्टी बैगर स्टॉक बता सकूँ। मिलेंगे फिर से किसी वाले अच्छे वाले एपिसोड के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए Happy Investors. धन्यवाद।